जुन जुन जिले के बुआना के बुरिवास गाउं से बड़ी खबर आ रही है एक घर में गेज सलेंडर विस्पोट हो गया हाथसे में गायल मैला की मोत हो गया है गायल मैला को पहले बुआना के सरकारी अस्पताल में लाए गया जासे उसे जैपूर के लिए रेफेर कर दिय गया है जैपुर में इलाज के दोरान गायल सुनिता देवी ने दम तोड़ दिया बताया जा रहा है कि घर की रसोई में रखे सलेंडर में से गेज लिकेज होने से ये हाथसा हुआ है सलेंडर में दमाका होने के बाद एक बार आसपास के लोगों में हड़कम मच गया मरतका के पती सुरेश कुमार ने पुलिस थाने में रिपोर्ट दी है रिपोर्ट में बतायागा है कि सुबें पाच बजे सुनिता उठी और रसोई में चाय बनाने के लिए गई और लाइट का स्वीच ओन किया लाइट चालू करते ही सलेंडर से लिकेज गेज ने आग पकड़ ली हादसे में घैल सुनिता ने इलाज के दोरान दम तोड़ दिया है फिलाल पुलिस ने सव का पोस्ट माटम करवा परिजनों को सोब दिया है